sunny deol की gadar 2 movie जी फाइव के ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर 6 अक्टूबर को रिलीज होने वाली है, यानी कि यह मूवी थिएटर से अब हटने वाली है, परंतु फिर भी हटने से पहले यह लगभग थिएटर में 50 से भी ज़्यादा दिन टिक गई है। दोस्तों, बहुत साल बाद ऐसा हुआ कि कोई मूवी इतनी ज़्यादा दिन तक थिएटर में लगी रही है और हमने देखा कि शाहरुख खान की मासी मूवी jawan आई, फिर भी इस मूवी ने बहुत ही अच्छा box office collection करते हुए आगे बढ़ रही है और मूवी थिएटर से हटने से पहले शाहरुख खान की बहुत बड़ी रिकॉर्ड को तोड़ते हुए जा रही है। जी हाँ दोस्तों, जिसके बारे में इस वीडियो में आपको अच्छे से बताऊंगा। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले। मैं ऐसे ही इंटरटेनमेंट वाली बहुत सारी वीडियो लेकर आते रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। 11 अगस्त को जब gadar 2 movie को रिलीज़ किया गया तो किसी को यह अनुमान नहीं था कि यह मूवी इतना ज़्यादा box office collection करेगी और इतने दिन तक थिएटर में लगी रहेगी। इस मूवी ने फर्स्ट डे पर ही 40 करोड़ की box office collection की और इंडिपेंडेंस डे पर 55 करोड़ की रिकॉर्ड बनाई अपने नाम, जिसका रिकॉर्ड शाहरुख खान की jawan movie अपने फर्स्ट डे पर ही तोड़ दिए। बता दें कि gadar 2 movie 22 साल बाद रिलीज हुई। हम लोग अपनी जनरेशन में जितना gadar 2 movie को सेलिब्रेट होते हुए देखे हैं, शायद ही किसी मूवी को सेलिब्रेट करते हुए देखे होंगे। इस मूवी को देखने के लिए लोग ट्रैक्टर ट्रक से पहुंच रहे थे, मास में पहुंच रहे थे, ऐसे पटाखे फोड़ रहे थे, लोग दूध चढ़ा रहे थे, दही चढ़ा रहे थे। लोग बहुत ही ज़्यादा खुशी-खुशी इस मूवी को देख रहे थे। इस मूवी के रिलीज के 28वें दिन पर शाहरुख खान की jawan movie रिलीज हुई और उस दिन से लगातार इस मूवी का box office collection गिरते हुए ही गया। उसके बाद इस मूवी ने 1 करोड़ के भी छूने के लिए तरस गई थी, परंतु इसके बाद भी इस मूवी ने बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम बनाने जा रही है। बता दें कि कुछ दिन पहले ही sunny deol की gadar 2 movie ने बाहुबली की हिंदी में box office collection को पिछाड़ दिया था, जो कि लगभग 434 करोड़ के आसपास की थी और इंडिया की दूसरी सबसे ज़्यादा box office collection कम-, कमाई करने वाली मूवी बन गई। टॉप पर pathaan थी। फिर कुछ दिन बाद शाहरुख खान की jawan movie ने gadar 2 movie को पिछाड़ दिया और इस-, उसके बाद दूसरे नंबर पर आ गई शाहरुख खान की jawan movie, पहले नंबर पर pathaan थी और तीसरे पर gadar 2 आ गई। बता दें कि gadar 2 movie के रिलीज हुए लगभग 44 दिन हो चुका है और इस मूवी ने बीते फ्राइडे को 0.34 करोड़ की box office collection की और सैटरडे को 0.50 करोड़ की box office collection की। वहीं बता दें कि इस मूवी ने अभी तक टोटल 522.84 करोड़ की box office collection Saturday तक कर ली थी और ऐसा बताया जा रहा है कि आज यानी संडे की इसकी box office collection पहले से भी ज़्यादा है, यानी कि यह मूवी संडे तक 523 पॉइंट कुछ करोड़ की box office collection कर लेगी। वहीं बात करें शाहरुख खान की pathaan movie की, तो उस मूवी ने टोटल हिंदी में लगभग 524 करोड़ की box office collection की थी और इसी के साथ यह सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी थी।
और अब सनी देओल की gadar 2 movie इस रिकॉर्ड को एक दो दिन के अंदर में ही ब्रेक करने वाली है और सनी देओल की gadar 2 इंडिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली दूसरी मूवी बनने वाली है। संडे तक यह मूवी लगभग 523 पॉइंट कुछ करोड़ की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर लेगी। बस एक करोड़ या उससे भी कम बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की ज़रूरत है शाहरुख खान की पठान मूवी को रिकॉर्ड को ब्रेक करने के लिए और यह मूवी दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन जाएगी। अब देखना होगा कि सनी देओल की gadar 2 movie आने वाले 10 दिनों में कैसी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करती है और कितना का रिकॉर्ड बनाकर ऑल टाइम का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन का रिकॉर्ड अपने नाम कर लेती है। आपको क्या लगता है दोस्तों कि यह अभी कितना करोड़ की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करेगी आने वाली 10 दिनों में? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और चैनल पर ऐसे ही बहुत सारी इंटरटेनमेंट वाली वीडियो पड़ी हुई है, जाकर देखिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। मिलते हैं अगले किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।